एक बहुत ही बड़ी न्यूज़ निकल के आ रही है बिहार की ओर से, जो कि समान काम समान वेतन की है। आप सभी को पता है कि इनका जो केस जो है कोर्ट में है, तो उन्हीं को आज का एक सुनवाई हुई, उसमें क्या न्यूज़ निकल के आ रही है। यदि आप भी समान काम समान वेतन से बिलोंग करते हैं तो यह न्यूज़ ज़रूर आप देखिएगा। उससे पहले आप सभी को वेलकम करते हैं। Welcome to our digital class. हमारे DIGITALCLASS में आप सभी को स्वागत है। यहाँ जो हम लोग बात करने वाले हैं आज बिहार से जो न्यूज़ है उसके बारे में बात करने वाले हैं, यानी कि कहा जाए कि समान काम के बदले समान वेतन। तो यह टॉपिक्स आज का जो न्यूज़ है, काफ़ी कमेंट करके पूछ रहे थे कि हमारे लिए कुछ ऐसे खास न्यूज़ लाइए जो कि टीचर्स के लिए इम्पोर्टेंट हो। तो आज उन सभी को देखते हुए अपडेट की जा रही है, तो वीडियो के साथ बने रहिए और देखते हैं कि आज का न्यूज़ इस सेक्शन पर क्या चीज़ दिया गया है। जैसे कि आप देख पा रहे हैं ये न्यूज़ 18 का है। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं सुप्रीम कोर्ट ने बिहार सरकार से पूछा, जब चपरासी का वेतन छत्तीस हज़ार तो नियोजित शिक्षकों का छब्बीस हज़ार क्यों? छब्बीस उनतीस जनवरी को सर्वोच्च न्यायालय ने समान काम के बदले समान सुविधा पर पहली सुनवाई की थी। गुरुवार को इस मामले में दूसरी बार सुनवाई की है। यहाँ देख पा रहे हैं पंद्रह मार्च को यह न्यूज़ अपडेट हुई है। यहाँ पर देखते हैं न्यूज़ के बारे में जानते हैं और देखते हैं कि आज का इस सेक्शन पर क्या अपडेट है। सुप्रीम कोर्ट ने समान काम के लिए समान वेतन मामले में सरकार की रिपोर्ट पर असंतुष्टि जताई है। इस मामले में अगली सुनवाई 27 मार्च को होगी, यानी कि नेक्स्ट जो सुनवाई है वो 27 मार्च को रखी गई है, मतलब ठीक एक डेढ़ सप्ताह बाद। अब तक जो जानकारी मिली है उसके मुताबिक कोर्ट ने बिहार के मुख्य सचिव अंजनी कुमार की अध्यक्षता, अध्यक्षता में बनी कमेटी द्वारा सौंपी गई रिपोर्ट पर नाराजगी जताई है। इसमें कहा जा रहा है कि जो भी इससे पहले जितने भी रिपोर्ट जाहिर की गई थी उसमें जो है काफ़ी प्रॉब्लम के साथ नजारी, नाराज़गी जो है जताई गई है। आगे क्या लिखिए, वीडियो के साथ बने रहिएगा। बिहार के नियोजित शिक्षकों के मामले में आज सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई हुई। कोर्ट ने रिपोर्ट पर नाराजगी जताते हुए कहा कि जो शिक्षक छात्रों का भविष्य निर्धारित करते हैं उनका वेतन चपरासी के वेतन से कम क्यों है। कोर्ट ने पूछा है कि जब चपरासी का वेतन छत्तीस हजार है फिर नियोजित शिक्षकों का वेतन छब्बीस हजार क्यों। कोर्ट ने सुनवाई की अगली तारीख 27 मार्च को रखी है। गुरुवार को राज्य सरकार ने सर्वोच्च न्यायालय को वेतन वृद्धि से जुड़ी तथ्यों के बारे में जानकारी दी।
29 जनवरी को सर्वोच्च न्यायालय ने समान काम के बदले समान सुविधा पर पहली सुनवाई की थी। गुरुवार को इस मामले में दूसरी बार सुनवाई बिहार राज्य माध्यमिक शिक्षक संघ ने इस मामले में सरकार पर निराश निशाना साधा है। संघ के अध्यक्ष केदार पांडे ने बयान देते हुए कहा कि बिहार सरकार ने शिक्षकों के साथ अन्याय किया है। ऐसे में गुणवत्तापूर्ण शिक्षा की बात करना बेमानी है। शिक्षक संघ को पूरा भरोसा है कि उन्हें कोर्ट से न्याय मिलेगा। पांडे ने कहा कि इस मामले में बिहार सरकार की हालत में हार होगी। यहाँ पर जो है आप देख पा रहे हैं कि समान काम के लिए समान जो वेतन का जो केस चल रहे थे बिहार सरकार की ओर, तो अगला जो सुनवाई है 27 मार्च को रखी गई है। तो क्या 27 मार्च को इनका फाइनल हो सकता है या कोई एक नया डेट फिर से देखने के लिए मिलेंगे? तो यह कमेंट करके हमें ज़रूर बताइए कि 27 मार्च को जो है इनका जो कंप्लीट लास्ट फाइनल हो जाएंगे, जो भी रिजल्ट हो फाइनल हो जाएंगे, या एक नया डेट मिलेंगे। तो हमें कमेंट लिख के ज़रूर बताइए कि एक नया डेट मिलेंगे या तो आप बोलिए कि हाँ 27 मार्च को पूरा कंप्लीट हो जाएंगे। वीडियो पसंद लगे तो लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें और इस टाइप से चीज़ें से कोई भी रिलेटेड समस्या होते तो कमेंट करें और कोई भी समस्या होती है तो कमेंट करना ना भूलें और इस टाइप का न्यूज़ देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। Thanks for watching, फिर मिलते हैं कोई एक नई वीडियो के साथ।